हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग यहाँ पे इस्टाग्राम के अप्लिकेशन में अपना पासवर्ड यहाँ पे फॉर्गेट कर रहे हैं तो यहाँ पे अगर आपके फोन पर OTP नहीं आता है तो इस प्रॉबलम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टाट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो दोस्तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पे अपने फोन पर यहाँ पे आप लोग इस्टाग्राम के अप्लिकेशन को अपडेट कर लीजिए तो उसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग को ओपन करना है और फिर यहाँ पे आप लोगों को उपर की ओर आनी है फिर यहाँ पे आपको application का option आता है तो आप लोगों को यहाँ पे click करना है उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे manage application में आना है और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को search बार में click करना है और यहाँ पे आपको search करना है Instagram तो अब आप लोग यहाँ पे Instagram सर्च करेंगी तो आप लोगों को Instagram आएगा तो आप लोग उसको open करिए open करने के बाद दोस्तो यहाँ पे आप लोगों को stories पे आना है और फिर यहाँ पे आपको clear all data कर देना है उसके बाद दोस्तो आपको यहाँ पे app permission को option आता है तो आप लोग यहाँ पे app permission वाले option पे click कर लिजिए उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को जितना भी permission मंग रहा है तो आप लोग यहाँ पे सभी permission को allow कर लिजिए तो जैसे ही आप लोग यहाँ पे सभी permission को allow करेंगे तो दोस्तों उसके बाद यहाँ पे आपकी जो problem है वो यहाँ पे solve हो जाएगी तो आप लोग यहाँ पे इस तरीके से इस problem को solve कर पाएंगे तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेश्ट वीडियो में